जय हिंद कैंडिडेट। आइए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो स्टोन चैप्टर से पूछा जाता है, इमारती पत्थर से पूछा जाता है, यानी बिल्डिंग स्टोन से जो क्वेश्चन पूछा जाता है बिल्डिंग मटेरियल में, तो वे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको हम बताएंगे जो किसी भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए इसको शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। आपको बताते चलेंगे, देखिए ये इस एग्जाम में पूछा हुआ है। तो देखिए पृथ्वी की सतह पर पिघले हुए लावा का जो कठोरीकरण से प्राप्त, अ, स्टोन का निर्माण होता है उसको क्या कहते हैं। तो देखिए आप देखते चलिए कि इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और इसको दूसरी तरीके से पूछने का क्या क्वेश्चन है, देखिए पृथ्वी की सतह पर पहुंचने पर जो पिघलने मैग्मा के सुदृढ़ीकरण के परिणाम स्वरूप किसका निर्माण होता है। तो आपको बता दें कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number B, basalt and traps. Basalt and traps क्यों होता है? क्योंकि पृथ्वी की सतह पर जो मैग्मा जो लावा होता है उसका कठोरीकरण से बेसाल्ट एवं ट्रैप का निर्माण होता है। ये जो है, ये जो है अग्नेय चट्टान होते हैं। कौन से चट्टान होते हैं? अग्नेय चट्टान होते हैं। कौन चट्टान होते हैं? अग्नेय चट्टान होता है। जितने भी इंपॉर्टेंट हम इसके सारे, अ, फैक्ट बता दूं। ये चट्टान जो है ये वायुमंडलीय प्रभाव के अपरदन के कारण ये भूमि के निकट आ जाते हैं, जिससे इनका जो है भूमि पर सतह पर और जो है ये चट्टान भूमि के निकट आ जाते हैं। ऊपरी भूमि की सतह पर आया हुआ लावा जो ठंडा हो जाता है तहाँ ब्रेस, अ, बेसाल्ट और ट्रैप का निर्माण हो जाता है। आइए चलते हैं अगले और ज़बरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और ज़बरदस्त क्वेश्चन क्या है, चूना पत्थर की बात करते हैं। बात करते हैं चूना पत्थर को वर्गीकृत किया गया है। जब चूना पत्थर की बात करते हैं तो आइए शुरुआत करते हैं, आपको बताते हैं चूना पत्थर। चूना पत्थर को के-, वर्गीकृत किया गया है, कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है चूना पत्थर के वर्गीकृत के भाग बताइए। तो बात करते हैं तलछटी चट्टानें। कौन सी? हम अवसादी चट्टानी को यानी सेडिमेंट्री रॉक को कहते हैं। कौन से रॉक को? सेडिमेंट्री रॉक को यानी अवसादी चट्टानों को कहते हैं। चलते हैं अगले और ज़बरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और ज़बरदस्त क्वेश्चन है, हम आपको बताते चलेंगे बालू पत्थर। बालू पत्थर निम्नलिखित में से होता है। देखिए ऐसे क्वेश्चन को आप ना एक बार इसका इंग्लिश देख लिया करिए। तो जैसे एस ए एन डी है, तो बालू पत्थर की बात करते हैं तो बालू पत्थर का निर्माण जो है सैंड स्टोन से होता है। कौन से स्टोन से? सैंड स्टोन। सैंड स्टोन कौन से? सेडिमेंट्री रॉक से। कौन से है? सेडिमेंट्री रॉक से। चलते हैं अगले और ज़बरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और ज़बरदस्त क्वेश्चन क्या है, संगमरमर किसका उदाहरण है, यानी रूपांतरित चट्टान का उदाहरण है। तो संगमरमर किसका उदाहरण है? बात करते हैं संगमरमर की। तो संगमरमर की बात करने के बाद तो आपको बता दें संगमरमर की चट्टानें जो है कायांतरित, स्तरित एवं चूनामय होती हैं। हम आपको पूरी इसको डेफिनेशन बता दें। कायांत, कायांतरित चट्टानें होती हैं, कायांतरित के अलावा स्तरीय होती हैं। उसके बाद जो है रवेदार, सुसंहित व टिकाऊ पत्थर होती है। ये कठोर रवेदार होती है। इसमें मुख्यतः चूने का कार्बेट, कार्बोनेट होता है। इसकी सामर्थ्य जो है 720 केजी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। चलते हैं अगले और ज़बरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और ज़बरदस्त क्वेश्चन क्या है, जितने भी हम फैक्ट आ रहे हैं हम आपको बताते जा रहे हैं। देखिए, ऊष्मा और अत्यधिक दाब के कारण मूल संरचना परिवर्तन के कारण बनी हुई चट्टानें क्या कहलाती हैं? एक बार फिर आपको बता दें, ऊष्मा और अत्यधिक दाब के कारण मूल संरचना में परिवर्तन के कारण बनी हुई चट्टानें क्या कहलाती हैं? वो राख जो organization structure due to heat of excessive pressure are called, जो प्रेशर के दाब के कारण होता है वो क्या होता है? तो आप मेटामॉर्फिक रॉक होता है। जैसे ही आपको बताएंगे मेटामॉर्फिक रॉक होता है। ठीक है, चलते हैं आपको बताते हैं। अब अब आपको बता दें कायांतरित मेटामॉर्फिक बता दिए। तलछटी सेडिमेंट्री रॉक की बात करते हैं तो सेडिमेंट्री रॉक ये पृथ्वी की सतह है, अभी हमने इसके पहले बताया था। इसका निर्माण होता है जब बलुआ पत्थर चूना पत्थर होता है। कायांतरित पत्थर के बारे में बताया। नेक्स्ट और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला और जबरदस्त क्वेश्चन है, हम आपको दिखा देते हैं, थोड़ा सा ये टेढ़ हो गया है, इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करने के। निम्नलिखित में से सिलिक एक क्वेश्चन है कि क्वेश्चन ये है, हम आपको बता देते हैं, अत्यधिक अधिकतर पत्थरों के अधिकतर पत्थरों के कार्यक्षेत्र में जो विशिष्ट गुरुत्व होता है, पत्थर का विशिष्ट गुरुत्व के बारे में पूछा है तो इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो आपका 2.4 से 2.8, यानी कि ऑप्शन नंबर हम आपको बता देते हैं ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। बलुआ पत्थर की जो संपीड़न सामर्थ्य पूछा है, बलुआ पत्थर की संपीड़न सामर्थ्य कितनी होती है? बात करते हैं बलुआ पत्थर की तो strength compressive strength of sand stone, तो बलुआ पत्थर की संपीड़न सामर्थ्य जो है ये होती है आपका 650 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी 650 किलोग्राम प्रति centimetre square, option number B. और इसके बाद बता दें इसका जलावशोषण जो है बलुआ पत्थर का 5 से 6% होता है। यह स्तरी, यह पत्थर भी स्तरी और स्तरित और सिलिकामय होती है। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और जबरदस्त क्वेश्चन क्या है, थोड़ा स्पीड में पढ़ाते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। पत्थर की जो धारण मान निर्धारण किया जाता है, पत्थर की जो धारण मान निर्धारण किया जाता है वो जो है सन्निघट अध्ययन से किससे होता है, अट्रिशन टेस्ट से। चलते हैं अगले जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और नेक्स्ट जबरदस्त क्वेश्चन है, पत्थर की जो संदलन सामर्थ्य होती है, पत्थर की संदलन सामर्थ्य यानी क्रशिंग स्ट्रेंथ ऑफ स्टोन की बात करते हैं तो ये आपको 100 मेगापास्कल होता है। कितना होता है? 100 मेगापास्कल। काफ़ी बार ये क्वेश्चन आया हुआ है किसी न किसी एग्जाम में, आप देख सकते हैं अभी भी आ भी रहा है। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस में कम इकाई भार होता है? बात करते हैं कम इकाई भार की, तो कम इकाई भार की होती है तो वे कौन से कम इकाई भार वाले होते हैं? तो वे होते हैं बलुआ पत्थर यानी सैंड स्टोन होते हैं। कौन से होते हैं? बलुआ पत्थर यानी सैंड स्टोन। चलते हैं अगले जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ।
अब अगला क्वेश्चन है, ग्रेनाइट को ताप और दाब के अधीन निम्न में बदला जा सकता है। अगर हम अभी हमने पीछे बताया कि ग्रेनाइट को ताप और दाब के अधीन जो है किसमें बदला जा सकता है, कायांतरित में, यानी कि कायांतरित में किसमें, नाइस, इसमें नाइस कौन सा है। तो आपको और ऑप्शन बताते हैं जो आप दिया जाता है, जैसे ग्रेनाइट पत्थर को कायांतरित करने के बाद जो है नाइस में बदला जाता है, बलुआ पत्थर को कायांतरित करने के बाद क्वार्ट्ज में बदला जाता है, चूना पत्थर को कायांतरित करने के बाद संगमरमर में बदला जाता है, शैल पत्थर को कायांतरित करने के बाद स्लेट में परिवर्तन किया जा सकता है। चलते हैं अगले जबरदस्त क्वेश्चन। इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। आइए चलते हैं। ग्रेनाइट पूछा है कि ग्रेनाइट रूप की चट्टाने हैं, तो ग्रेनाइट चट्टाने कौन सी चट्टाने हैं, तो आप जो है बता दें, ये जो है प्लूटोनिक चट्टाने हैं। कौन सी चट्टाने हैं? प्लूटोनिक चट्टाने हैं, जिसका विशिष्ट गुरुत्व तो आपको बता दें 2.6 होता है और इसकी संपीड़न सामर्थ्य आपको बता दें 70 से 130, 70 से 130 एम एन प्रति मीटर स्क्वायर होती है। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और जबरदस्त क्वेश्चन है नेक्स्ट, एक क्वेश्चन है कि एक अच्छा इमारती पत्थर वह है जो एक दिन के विसर्जन के बाद अपने भार के अधिक पानी का अवशोषण है। अभी हमने पिछले वाले में ही बताया था कि जो स्टोन होता है वो अपने भार का पाँच से छः परसेंट, अभी आगे भी बताएंगे, ये पाँच से छः परसेंट होता है। नेक्स्ट और ज़बरदस्त क्वेश्चन की तरफ अब हम बात करते हैं इमारती पत्थर के बारे में आया तो ये इस पर जो है डायरेक्ट फोर्स काम करता है, इसकी संपीड़न सामर्थ्य पर विशेष बल किया जाता है, जिसकी संदलन सामर्थ्य जो है एक हज़ार के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। इसको 24 घंटे पानी में डुबोने पर अपने भार का पाँच से छः परसेंट अधिक नहीं सोखना चाहिए। इसका विशिष्ट भार जो है टू पॉइंट सेवन होता है। चलते हैं अगले जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला जबरदस्त क्वेश्चन है, एक चूना पत्थर अधिक मोटाई का भूरूपीय क्रिस्टल बनावट में पाया जाता है, वह क्या कहलाता है? वह जो है क्या कहलाता है? आपको बता दें कि वह कंपैक्ट लाइम स्टोन कहा जाता है। कौन सा? कंपैक्ट लाइम स्टोन, यानी कि सुसंहत चूना पत्थर। अब बात करते हैं कंपैक्ट की, तो जिसका विशिष्ट भार बता दें टू से टू पॉइंट सेवन फाइव होता है। अब बात करते हैं इसकी सामर्थ्य की, सामर्थ्य की तो 550 केजी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। अब बात करते हैं जल अवशोषण की, तो जल अवशोषण इसका एक से चार परसेंट से ऊपर नहीं होना चाहिए। इसका मुख्य खनिज जो होता है सी ए सी ओ थ्री होता है। क्या होता है? सी ए सी ओ थ्री होता है। इसका उपयोग हम कहाँ कहाँ करते हैं? फर्श में करते हैं, भवन में करते हैं, छत में करते हैं, डैडों में करते हैं। नेक्स्ट और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट और जबरदस्त क्वेश्चन है, आइए शुरुआत करते हैं जस्ट और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ।
जैसे क्वेश्चन दिया जाता है कि सामान्य भवन निर्माण में जो है उनके दीवार निर्माण में किस पत्थर का प्रयोग करते हैं, तो बलुआ पत्थर का प्रयोग करते हैं। सजावटी भागों तथा वास्तुकला के लिए संगमरमर सूक्ष्म कण वाला बलुआ पत्थर का प्रयोग करते हैं। फर्शों के लिए बलुआ पत्थर संगमरमर का प्रयोग करते हैं। छतों के लिए हम स्लेट, बलुआ पत्थर और हार्नब्लैट का प्रयोग करते हैं। जलीय संरचनाओं के लिए ग्रेनाइट, ट्रैप, बेसाल्ट, नाइस सूक्ष्म कणों वाला बलुआ पत्थर करते हैं। सड़क के लिए ग्रेनाइट, बेसाल्ट, क्वार्टाइज का प्रयोग करते हैं। रेल मार्ग की गिट्टी के लिए काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा है, ब्रेव, बेसाल्ट, बलुआ पत्थर का प्रयोग करते हैं और ग्रेनाइट इत्यादि का प्रयोग करते हैं। जो बिजली के स्विच में प्रयोग करते हैं वो संगमरमर स्लेट का प्रयोग करते हैं। सीमेंट तथा चूना उत्पादन के लिए चूना पत्थर, कंकड़ का प्रयोग करते हैं। कंक्रीट के लिए आपको बता दें ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ब्रेव और लेटराइट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट और जबरदस्त क्वेश्चन है, इसमें पूछा है कि निम्नलिखित में से किस में सर्वाधिक अग्निरोधक गुण पाए जाते हैं। बात हुई है सर्वाधिक अग्निरोधक गुण की, तो आपको बता दें इसकी हम पूरी डिटेल्स आपको बता दें, हमको बताएं कि आपको ये जो है बलुआ पत्थर, बलुआ पत्थर की अवसादी चट्टान से प्राप्त होता है, जिसको हम सनहत बलुआ पत्थर कहते हैं। अब बात करते हैं इसकी इम्पोर्टेंट की, तो इसका इम्पोर्टेंट जो है आपको बता दें ये 650 केजी प्रति सेंटीमीटर इसकी सामर्थ्य होती है। इसका अपेक्षित घनत्व जो है 2.65 से 2.95 होता है। उसके बाद यह इस यह अग्नि का अच्छा प्रतिरोधक होता है। इसकी जल अवशोषण क्षमता जो है 5 से 6 परसेंट होती है, जो बेस्ट किया जाता है। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन, जिन शैलों का मुख्य घटक जो है एल्युमिनियम या मृत्तिका होती है उन्हें क्या कहते हैं? वे शैल जिनमें जो ये मृत्तिकामय चट्टानें होती हैं, तो मृत्तिकामय मतलब आर्गिलीजियस रॉक यानी मृत्तिकामय शैल में पाया जाता है। नेक्स्ट और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब हम बात करते हैं क्वार्टज अभ्रक, जिसको माइका, फेल्सपार, डोलोमाइट तथा कैल्सी इत्यादि चट्टानों भरों के निर्माण में खनिज होते हैं। ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ट्रैप, डोलोमाइट इत्यादि चट्टानें जो होती हैं अग्नि चट्टानों के अंतर्गत आती है। बेसाल्ट और ट्रैप चट्टानें अवरेदार जो अरवरेदार पाई जाती तथा स्तरित होती है। अग्नि चट्टान को स्तरित चट्टान की कहते हैं। वस बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, जिप्सम, लेटराइट, सैल, लिग्नाइट इत्यादि तलछटी यानी सेडिमेंट्री रॉक से प्राप्त होते हैं। निज पत्थर जो है कायांतरित चट्टानों से प्राप्त होता है, जो ग्रेनाइट के रूपांतरण के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं। चूना पत्थर की तलछटी चट्टान कहते हैं। बलुआ पत्थर जो कायांतरित के दौरान क्वार्ट्ज में बदल जाता है, अभी हमने पिछला बताया है। ग्रेनाइट, संगमरमर, क्वार्ट्ज इत्यादि चट्टानें रवेदार चट्टानें होती है। मृत्तिका में चट्टान का मुख्य घटक मृत्तिका होता है, एल्युमिनियम होता है और दीवारों को कोनिया का प्रयोग करने के लिए भी इसका यूज होता है। तो मृत्तिकामय पत्थर की अग्नि के अच्छे अवरोधक होते हैं, अपने भार का पाँच परसेंट से अधिक भार नहीं होना चाहिए। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट जरूर करें। यदि चैनल पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करें। इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।